नमस्कार मित्रों, आज हम शुरू करेंगे नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स में टॉपिक हैं जैसे carbon and its various forms, hydrogen और <clears throat> ठीक है। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है बस वही सब देखना है जिससे क्वेश्चन आता है, जिसमें कि आपका पहला जो है ये carbon and its various forms, ये इम्पोर्टेंट है, हर साल इसे क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं हम लोग नॉन मेटल्स का पहला चैप्टर, कार्बन तथा इसके विभिन्न रूप। तो पहला क्वेश्चन है कि which one of the following elements forms the maximum number of compounds, hydrogen, carbon, nitrogen, oxygen. इन चारों एलिमेंट्स तत्वों में ऐसा कौन सा तत्व है जो सबसे ज्यादा यौगिक बनाता है? तो ये <clears throat> सही आंसर है इसका कार्बन। ठीक है, तो अब देखिए कार्बन जो होता है उसके पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब होता है कि उसके आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है उसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो <clears throat> जैसे मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, तीसरा इलेक्ट्रॉन, चौथा इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ये किसी दूसरे सब्सटेंस के साथ जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन है उसके साथ भी ये बॉन्ड बना सकता है, सिंगल बॉन्ड जिसको बोलते हैं। तो चार चार बॉन्ड ऐसे बन गया। जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन है तो उसके साथ भी बना सकता है ये डबल बॉन्ड करके। ठीक है, जिसके पास थ्री है उसके साथ भी बना सकता है, और जिसके पास चार है उसके साथ भी बना सकता है। तो इस तरह से इसकी जो प्रोबेबिलिटी है कार्बन की नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाने की वो बहुत ज्यादा है। और इस <clears throat> लिए ये क्या होता है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है। ठीक है, तो सही जवाब है इसका कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following do not consist carbon. इनमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जिसमें कार्बन नहीं होता है? पहला ऑप्शन है डायमंड, दूसरा है ग्रेफाइट, तीसरा है कोल और चौथा है नॉन ऑफ these. तो डायमंड कार्बन का ही एक रूप है, ग्रेफाइट भी कार्बन का ही एक रूप है, कोल भी कार्बन का ही एक रूप है, तो तीनों में कार्बन मिलता है, तो इसलिए सही आंसर होगा नॉन ऑफ these. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि which of the following is made up of carbon only. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो केवल कार्बन से बना होता है? केवलर नहीं, लेक्सान नहीं, स्पाइडर सिल्क नहीं। तो सही जवाब कौन सा है? ग्रेफीन। ठीक है, ग्रेफीन। ग्रेफीन जो होता है वो एलोट्रॉप होता है कार्बन का। तो एलोट्रॉप क्या होता है ये मैंने आपको पहले वाले वीडियोस में भी बताया, नहीं तो अब आगे भी देख सकते हैं। ठीक है, तो एलोट्रॉप जो होता है वो एक ही पदार्थ का या एक ही एलिमेंट का विभिन्न फॉर्म्स में मिलना उस या उसका जो दूसरा रूप है उसको हम लोग उसका एलोट्रॉप बोलते हैं। जैसे कार्बन का एलोट्रॉप ग्रेफीन है, कार्बन का एलोट्रॉप आपका कोल है, कार्बन का एलोट्रॉप जो है आपका ग्रेफाइट है, कार्बन का एलोट्रॉप डायमंड है, कार्बन का एलोट्रॉप आपका बकमिंस्टर फुलेरिन्स है, जो सबसे बड़ा इसका वो माना जाता है बकमिंस्टर फुलेरिन। ठीक है, और ये सबसे रिसेंट अभी खोजा गया है इसका एलोट्रॉप। ठीक है, इसका नाम याद रखेंगे फुलेरिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग।
Which of these is not an additional form of carbon. Additional मतलब वही हो गया कि एलोट्रॉप है या नहीं है। तो डायमंड है, हाँ जी है, ग्रेफाइट है, हाँ है, फुलरीन्स है, हाँ है, तो क्या नहीं है? ऑक्सो कार्बन इसका वो नहीं है, क्या नहीं है? एडिशनल फॉर्म या जिसको हम लोग एलोट्रॉप बोलते हैं वो नहीं है। कौन सा? ऑक्सो कार्बन। ऑक्सो कार्बन जो है वो उसमें के कार्बन और ऑक्सीजन दोनों मिलता है, तो कार्बन और ऑक्सीजन दोनों मिलता है तो ये कंपाउंड हो गया जिसमें दो पदार्थ मिल रहे हैं, जबकि बाकी जो फॉर्म्स है वो केवल कार्बन का विशुद्ध रूप है जिसमें केवल कार्बन मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका लेड पेंसिल जो होता है वो क्या होता है? तो पेंसिल का जो लेड होता है, मतलब लीड जिसको बोलते हैं हम लोग, जो ब्लैक पेंसिल वगैरह यूज करते हैं हम लोग, उसमें ग्रेफाइट का लीड होता है। ठीक है, किसका लीड होता है? ग्रेफाइट का। और ग्रेफाइट किसका एलोट्रोप है? कार्बन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है लीड पेंसिल कंटेंस, क्या कंटेंस करता है? ग्रेफाइट, जो कार्बन का एक एलोट्रोप है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि third allotrope of carbon was discovered by three scientist who were awarded the Nobel Prize for chemistry. कहता है कि कार्बन का जो तीसरा स्वरूप है जिसके बारे में बोल रहा था, जो रिसेंटली खोजा गया था, तो वो था आपका बकमिंस्टर फुलरीन, जो सबसे रिसेंट वाला है, और इसके लिए उन्नीस सौ छियानवे में नोबेल प्राइज दिया गया था तीन वैज्ञानिकों को। ठीक है, तो उसका नाम पूछता है कि उसमें से कौन से नहीं है। ठीक है, तो इसमें से जो नहीं थे वो है फेमिन, और वो जो एलोट्रॉप खोजा गया था उसका नाम है बकमिंस्टर फुलरीन, या सी सिक्सटी भी उसको बोलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बकमिंस्टर फुलरीन, इसको क्या बोलते हैं? सी सिक्सटीन है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, बकमिंस्टर फुलरीन ये क्या है? एलोट्रोप है कार्बन का, तो इसका is a form of carbon compound of cluster of 60 carbon atom bonds together in polyhedral structure composed of pentagons और हेक्सागन्स। ठीक है, तो इस स्टेटमेंट को याद कर लें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि which one of the following do not contain carbon, इसमें से कौन सा पदार्थ कार्बन कंटेन नहीं करता है? डायमंड में तो कार्बन होता है आप जानते हैं, ग्रेफाइट में भी होता है आपको पता है, कोल भी कार्बन ही है, किसमें नहीं होता है? तो सैंड में नहीं होता है, तो सही जवाब क्या हो गया? सैंड। ठीक है, नेक्स्ट है आपका which of these consist carbon, lignite, silver, tin, iron. ठीक है, तो इसमें से कौन सा कार्बन को कंटेन करता है? वो करता है लिग्नाइट। लिग्नाइट क्या है? तो लिग्नाइट जो है ओर है। ओर मतलब क्या होता है मैंने आपको बताया था, आप पिछले वाली वीडियोस में देख सकते हैं। ओर वैसे मिनरल्स को बोलते हैं जिससे हम लोग इकोनॉमिकली या प्रॉफिटेबली हम लोग मेटल्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मेटल्स या फिर जैसे मेटल का ओर है तो मेटल एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, नॉन मेटल का ओर है तो नॉन मेटल उसमें एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो कार्बन का जो कोल होता है, जो एलोट्रॉप, तो कोल के विभिन्न प्रकार हैं, इससे भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। चार प्रकार मुख्यतः विभाजित किया गया है उसमें कार्बन परसेंटेज के आधार पे। तो पहला है आपका पीट, ठीक है, दूसरा है आपका लिग्नाइट, ठीक है, तीसरा आपका ब्यूटुमिनस और चौथा है आपका एंथ्रासाइट, ठीक है। तो पीट जो होता है आपका, उसमें सबसे कम कार्बन परसेंटेज होता है fifty to sixty percent. Lignite जो है आपका, तो लिग्नाइट में आपका twenty five to thirty five percent और ब्यूटुमिनस में आपका forty five to eighty five percent, anthracite में आपका एट्टी फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये चार फॉर्म इसका याद रखेंगे। किसका? कोल का। ये आपका बाद में भी क्वेश्चन से पूछे गए हैं, इसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लें इसको, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, which of the following types of coal contains a higher percentage of carbon than the rest of type. तो सबसे बढ़िया क्वालिटी जो कोल का माना जाता है वो माना जाता है एंथ्रासाइट को, ठीक है। नेक्स्ट है आपका question, the highest amount of carbon is in pig iron, wrought iron, steel, alloy steel. किसमें मिलता है वो? पिग आयरन में मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि which one of the following is not in the form of crystal. कौन सा इस निम्नलिखित में से क्रिस्टल के रूप में नहीं मिलता है? डायमंड तो मिलता है, क्वार्ट्ज भी मिलता है, ग्रेफाइट भी मिलता है, सल्फर नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सल्फर। नेक्स्ट है आपका कि consider the following glass can be etched और स्क्रैच्ड बाय, ठीक है। तो ग्लास जो है किससे स्क्रैच किया जा सकता है? तो डायमंड से और हाइड्रोफ्लोरिक एसिड से, दोनों से, ठीक है। तो सही आंसर हो गया वन एंड टू। नेक्स्ट है आपका, for the sealing of diamonds the unit of weight is carat and one carat is equal to, ठीक है। तो वन कैरेट जो है आपका वो 200 मिलीग्राम के बराबर होता है, यहाँ से आप याद रख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, graphite was in news recently, what is its importance, ठीक है। तो it is a two dimensional material, has good electrical conductivity, तो ये सही है। ग्रेफाइट के बारे में ये आपको बिल्कुल की वर्ड है कि इसके पास इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत अच्छा होता है, इसलिए आपको सेल्स वगैरह में भी यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, it is one of the thinnest but strongest material tested so far, ये भी सही है। नेक्स्ट है आपका, it is entirely made up of silicon and has high optical transparency, ये तो आपको पता है कि ग्रेफाइट जो है कार्बन से बना होता है, तो ये सिलिकॉन वाला स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट है, it can be used as conducting electrodes required for touch screens, L S D, L C Ds and organic leads, ये सही है कि इसका इस्तेमाल जो है इलेक्ट्रोड के रूप में बैटरीज में और एलसीडी स्क्रीन्स में, टच स्क्रीन्स वगैरह में भी करते हैं हम लोग। और ग्रेफाइट जो है आपका कार्बन का एक एलोट्रॉप है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, which one of the following material is strongest. निम्नलिखित में से कौन सा मटेरियल सबसे मजबूत है, स्ट्रॉन्गेस्ट है? तो सही जवाब है उसका ग्रेफीन। क्या है? ग्रेफीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि water becomes harder due to presence, मतलब पानी में कठोर जल जो होता है उसमें कठोरता कैल्शियम और सल्फेट की वजह से होता है और वो यूजेबल नहीं होता है। सही है या गलत ये बताना है। Diamond is harder than copper and iron, ये तो सही है, सबको पता है कि डायमंड हार्डेस्ट होता है। Oxygen is the main component of air, ये इसमें <clears throat> बताइए आप लोग। Nitrogen is used in the manufacturing of vegetable ghee, तो इसका सही जवाब क्या हो, क्या पूछ रहा है? Select the correct answer from the answers below, ठीक है। तो इसका जो आंसर दिया है वो दिया है पहला, क्योंकि कैल्शियम और सल्फेट जो सॉल्ट्स होते हैं वो वाटर को हार्ड बनाते हैं, तो पहला सही है और दूसरा सही है। एयर का कंपोजिशन क्या होता है आप बताइए? सबसे ज्यादा क्या होता है एटमॉस्फेयर में? नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन कि which lubricant is used for heavy machines. Heavy मतलब भारी मशीनों के लिए कौन सा लुब्रिकेंट हम लोग यूज करते हैं? तो उसका सही आंसर है ग्रेफाइट। तो graphite lubricant is thin, black, ठीक है, और anti friction carbonic substance. Carbon का एक एलोट्रोप है, मैंने आपको पहले ही बताया, कई बार बताया है। ऑटोमो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में काम आता है। Which of the following is also used as lubricant, तो क्या कर सकते हैं, ग्रेफाइट को हम लोग लुब्रिकेंट के रूप में यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ड्राई आइस क्या होता है? ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया। देखिए BPSC में ही केवल तीन बार यहाँ दिख रहा है आपको, और रिसेंटली 2016-18 में भी पूछा गया था ये, ठीक है। तो ड्राई आइस क्या होता है? तो ड्राई आइस क्या होता है बताइए? वो होता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड फॉर्म में, तो सॉलिड CO2। तो समटाइम्स ड्राई आइस जो होता है आपको सॉलिड CO2 को रेफर किया जाता है, solid carbon dioxide. Next question आपका, which one of the following is called dry ice. तो अभी मैंने बताया था क्या होता है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है chemical dry ice is, chemically क्या होता है ड्राई आइस? केमिकली मतलब कार्बन ही है, कार्बन डाइऑक्साइड है वो, तो क्या होगा, solid carbon dioxide. Next question आपका ड्राई आइस, देखिए फिर से कितनी बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए, कई बार पूछता है ये सवाल। क्या ड्राई आइस, ड्राई आइस क्या होता है? सॉलिड या फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट आपका फिर से देखिए वही क्वेश्चन है, dry ice is solid carbon dioxide. Next question है आपका non metal which is not a poor conductor of electricity, which one of the following non metal is not poor conductor. देखिए सल्फर जो है इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर कुचालक है, ब्रोमीन भी कुचालक है, फॉस्फोरस भी कुचालक है, लेकिन सेलेनियम जो है वो नॉन मेटल होते हुए भी वो क्या है आपका इलेक्ट्रिसिटी का चालक होता है, ठीक है। और एक और है कार्बन का फॉर्म जिससे आपको इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर क्या है, वो ग्रेफाइट, मैंने बताया था आपको इससे पहले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वाटर गैस क्या होता है। वाटर गैस जो होता है वो होता है सीओ, ठीक है, और उसको हम लोग हाइड्रोजन गैस से अगर पास करा दें तो बनता है आपका वाटर गैस, ठीक है। Water gas is synthetic gas, ठीक है, which is mixture of carbon monoxide, CO मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड हुआ, और एंड हाइड्रोजन, हाइड्रोजन मतलब H2, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के मिक्सचर को हम लोग वाटर गैस बोलते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग याद कर लेंगे। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर बताएं कमेंट करके, और जहां भी रहें जब भी आपको समय मिले तो वीडियोस को चालू कर दें और सुनते रहें, इससे आपका रिवीजन आसान हो जाएगा। और ये मैं गारंटी दे सकता हूँ, या जो भी प्री निकाल के रखे हैं, मेंस निकाल के लिख के बैठे हैं, उन लोगों से आप पूछिए, सारे टॉपर्स आपको घटना चक्र को रिकमेंड करते हैं। तो घटना चक्र बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। इससे कई सवाल जो है हूबहू रिपीट हो जाता है। और दूसरा क्या है कि जितने भी PCS हैं उससे पूछे हुए प्रश्न की प्रवृत्ति और उसमें पूछे गए प्रश्नों को हम यहाँ देख पा रहे हैं, तो उससे हट के PCS में क्या पूछेगा। तो जिस PCS का आपको एग्जाम देना है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखें, घटना चक्र लगा लें, समय मिलता है तो आप लूसेंट पढ़ लें या क्राउन पढ़ लें, आपकी हंड्रेड परसेंट तैयारी हो जाएगी। केवल घटना चक्र आपका eighty to ninety percent cover कर लेता है, गारंटी देता है कि उतना आप बना के ही आएंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगले चैप्टर में, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे हाइड्रोजन तथा इसके विभिन्न यौगिक form, hydrogen and its compounds, ठीक है। तो अभी तक आपको कैसा लगा जरूर बताएं कमेंट करके, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you.